आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि इस चैनल पे ऐसे ही वीडियो आते रहेंगे और साथ में बेल आइकन घंटी।
गोपीचंद इकलौते पुत्र थे। पिता का देहांत हो चुका था। कई कन्याएं पुत्री थी। माताजी ने एक दिन अपने पुत्र को स्नान करते देखा। माँ ऊपर की मंजिल पर थी, नीचे गोपीचंद की रानियां स्नान की तैयारियां कर रही थी। माता ने अपने पुत्र को देखा तथा अपने पति की याद आई। इस आयु में इसके पिता की मृत्यु हो गई थी। वे इतने ही सुंदर व युवा थे, उनको काल खा गया। मेरे बेटों को भी काल खाएगा। क्यों न इसको भगवान की भक्ति पर लगा दूं ताकि मेरा लाल अमर रहे। आंखों से आंसू निकले और गोपीचंद के शरीर पर गिर गए। गोपीचंद ने देखा कि माँ रो रही है। उस समय वस्त्रापान माँ के पास गया, रोने का कारण पूछा, कारण बताया तथा स्वयं गोरखनाथ जी के पास लेकर गई और दीक्षा दिला दी, संन्यास दिला दिया। गोपीचंद डेरे में रहने लगा। श्री गोरखनाथ जी ने परीक्षार्थ गोपीचंद को उसी के घर भिक्षा लेने भेजा तथा कहा कि अपनी पत्नी पाटम देई से माता कहकर भिक्षा मांग कर ला। गोपीचंद महल के द्वार पर गए, माई भिक्षा देना आवाज लगाई। रानी तथा कन्याएं आवाज पहचान कर दौड़ी दौड़ी आई, सब रोने लगी। कहा कि आप यही रह जाओ, मत जाओ, डेरे में हमारा क्या होगा। उस समय वापिस डेरे में आ गया तथा गुरु से सब वृत्तांत बताया। फिर गोपीचंद की माता श्री गोरखनाथ जी के पास जाकर गोपीचंद को वापस मांगने गई, परंतु गोपीचंद ने कहा कि माता जी, अब मैं गुरु जी का बेटा हूँ, आपका अधिकार समाप्त हो गया है, अब मैं किसी भी कीमत पर घर नहीं जाऊँगा। जो गुरु जी ने साधना बताई थी वह भक्ति की। यह प्रश्न यह है कि भले ही वह भक्ति मोक्षदायक नहीं थी, परंतु परमात्मा प्राप्ति के लिए गुरु जी ने जो भी साधना तथा मर्यादा बताई, सिर धड़ की बाजी लगाकर निभाई। वह भिन्न बात है कि मुक्त नहीं हुए, परंतु जिस स्तर की साधना की उसमें प्रथम रहकर उभरे, संसार में नाम हुआ। किसी न किसी जन्म में परमेश्वर कबीर जी ऐसा दृढ़ आत्मा को अवश्य शरण में लेते हैं। यदि भक्ति की शुरुआत ही नहीं करते तो नरक में जाना था, राज्य तो रहना ही नहीं था। जय गोपीचंद राजा की जय हो।